BSTC counselling से जुड़े समस्त साथियों का हमारे YouTube channel में स्वागत है। साथियों, नए परीक्षार्थी जितने भी फ्रेशनर हैं उनके लिए आज की ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आपकी काउंसलिंग एंड रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया साथियों प्रारंभ हो चुकी है। जैसे ही आप 5 तारीख से रजिस्ट्रेशन प्रारंभ कर देंगे, 8 तारीख से आपको कॉलेजों का ऑप्शन चूज करना है। कॉलेज ऑप्शन चूज कैसे करना है या कॉलेज चयन करते समय आपसे क्या क्या गलतियाँ हो सकती हैं या फिर रजिस्ट्रेशन में ऑनलाइन पेमेंट के समय आपको क्या क्या सावधानियां रखनी है, इस संबंध में जानकारी लेना चाहते हैं तो इससे संबंधित वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां आप इससे संबंधित समस्त प्रकार की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा साथियों, आपका 18 जुलाई को 19 जुलाई को आपका कॉलेज आवंटन हो जाएगा। उस कॉलेज आवंटन के समय आपको कितनी फीस और जमा करानी है, किस प्रकार करानी है, इसके बाद आपको 19 तारीख से ही कॉलेज में रिपोर्टिंग कैसे करानी है, कॉलेज रिपोर्टिंग के समय आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट ले जाने हैं, इनसे संबंधित दोनों ही प्रकार की वीडियो हम अपलोड कर चुके हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज की जो वीडियो इसलिए इंपॉर्टेंट है साथियों, क्योंकि इसमें हम चर्चा करने वाले हैं अपवर्ड मूवमेंट की। ये अपवर्ड मूवमेंट क्या है, अपवर्ड मूवमेंट किनको करवाना है, अपवर्ड मूवमेंट के समय आवेदन कैसे करना है, आवेदन करते समय आपको क्या सावधानियां रखनी है, अपवर्ड मूवमेंट की आवश्यकता क्यों पड़ी है, इन तमाम जानकारी के लिए आज इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखिए। साथियों, अपवर्ड मूवमेंट आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण विकल्प है जो कि BSTC के द्वारा प्रदान किया गया है। ये आपको कब करना है इसके संबंध में संपूर्ण चर्चा कर रहे हैं। साथियों, यदि हमारे चैनल पर पहले बार आए हैं तो BSTC से रिलेटेड संपूर्ण जानकारी और गाइडलाइन जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए, क्योंकि साथियों अभी तो BSTC की प्रक्रिया प्रारंभ हुई है, आगे आपके सामने बहुत सी प्रॉब्लम्स आने वाली हैं। इन प्रॉब्लम्स को सोल्व करने के लिए आप उस स्टेप तक पहुंचे उससे पहले ही हमारे द्वारा वीडियो बना करके आपको सावधान कर दिया जाता है। बस शर्त यही है कि हमारी वीडियो साथियों आप तक समय पर पहुंच जाए। इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारी वीडियो अपलोड होते ही इसका नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुंच जाएगा। साथियों, आपको बता दें, अपवर्ड मूवमेंट जो है इसका ऑप्शन आपको BSTC के विकल्प में दिया गया है। ये आप अच्छी तरह से देख सकते हैं। अपवर्ड मूवमेंट का जो ऑप्शन है ये आपको 25 जुलाई से प्रारंभ होगा। इसके बाद 25 जुलाई के बाद 28 जुलाई को अपवर्ड मूवमेंट के कॉलेज आवंटित होंगे और अपवर्ड मूवमेंट के कॉलेज में रिपोर्टिंग आपको 29 तारीख से करवानी है।
आपको बता दें ये अपवर्ड मूवमेंट क्या है। जैसे ही आप अब रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, इसके बाद में साथियों आपको बता दें आपका जो कॉलेज आवंटन है वो 18 जुलाई को हो जाएगा। 19 जुलाई को आपको फीस जमा करा देनी होती है। अब होता क्या है कि आपको मालूम तो होता नहीं है और आप ऐसे कॉलेज का चूज कर लेते हैं गूगल मैप से या किसी प्रकार से जो कम किलोमीटर पे होता है, कम दूरी पे होता है, और फिर वो कॉलेज जब आप रिपोर्टिंग कराने जाते हैं तो काफ़ी दूर होता है या फिर वहाँ जाने जाने का कोई साधन नहीं होता, या फिर कॉलेज आपकी नज़र में नज़दीक था लेकिन कॉलेज की व्यवस्थाएं सही नहीं है, या फिर किसी के द्वारा ये कह दिया जाए कि इस कॉलेज में कुछ अतिरिक्त वसूली अधिक होती है और आप उस कॉलेज में BSTC नहीं करना चाहते, तो अब क्या करें, क्योंकि आपने रजिस्ट्रेशन के साथ में कॉलेज फीस के जो 14,555 रुपये हैं वो भी भर दिए हैं। तो अब आपके सामने केवल एकमात्र विकल्प बचता है और वो है अपवर्ड मूवमेंट का। जैसे ही आपको कॉलेज का आवंटन हो जाएगा, कॉलेज की फ़ीस आप जमा करा देंगे। साथियों आपको क्या करना है कि अब कॉलेज में जाके रिपोर्टिंग नहीं करानी है, क्योंकि आपको फीस जमा हो चुकी है, फीस की रिसिप्ट आपके पास है। यदि कॉलेज में आपने रिपोर्टिंग भी करा दी तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आपको क्या करना है कि 25 जुलाई से ये BSTC आपके लिए अपवर्ड मूवमेंट हेतु एक लिंक जारी करेगी। इस लिंक पर क्लिक करके आप अपवर्ड मूवमेंट के लिए आवेदन कर सकते हैं। अपवर्ड मूवमेंट के समय आवेदन करते समय आपको एक बात अच्छी तरह से ध्यान दे लेनी है साथियों कि जिस कॉलेज को अब आप अपनी प्रायोरिटी में दे रहे हैं, क्या उस कॉलेज में आपके सब्जेक्ट की जैसे साइंस, आर्ट्स या कॉमर्स की सीट खाली है क्या, क्योंकि अब आपको जो कॉलेज आवंटित होगा वो रिक्त सीट पर ही होगा और आपसे हायर परसेंट वालों को पहले प्रायोरिटी दी जाएगी, आपका नंबर उसके बाद में आएगा। तो आप उस कॉलेज में जा कर के भली भांति ये जान लें कि उस कॉलेज में क्या आपसे संबंधित सब्जेक्ट की सीट खाली है क्या। यदि खाली होने पर आपको उस पर नज़र रखनी है और ऐसी 4-5 कॉलेज आप अपनी प्रायोरिटी के अपवर्ड मूवमेंट में दे दीजिए। इसके बाद 28 जुलाई को आपके कॉलेज आवंटन की लिस्ट जारी होगी। जिस कॉलेज में आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड पोस्ट खाली होगी वहां पर आपको कॉलेज मिल जाएगा। अब आपको उस कॉलेज में 29 तारीख से जाकर के रिपोर्टिंग करानी है। फीस की चिंता ना करें साथियों। अब आप ये सोच रहे होंगे कि क्या हमारी फ़ीस अब दोबारा लगेगी, बिल्कुल नहीं लगेगी। 14,555 रुपये की जो आपकी रिसिप्ट है वो ऑटोमेटिक पिछली कॉलेज वाले इस अब नए कॉलेज में भिजवा देंगे। आपको केवल अपने डॉक्यूमेंट अब इस नए कॉलेज में जाकर के जमा करवाने होंगे और फीस की रिसिप्ट आपकी स्वतः ही पहुंच जाएगी। तो साथियों ये था अपवर्ड मूवमेंट, किनको करवाना है आप भली भांति समझ चुके होंगे। अपवर्ड मूवमेंट में क्या सावधानी रखनी है ये भी समझ चुके होंगे कि आपको ये चेक करना है कि संबंधित कॉलेज में जिसमें आप प्रवेश लेना चाहते हैं रिक्त सीट है या नहीं है। तो ये बातें आप भली भांति चेक कर लें। अभी भी यदि अपवर्ड मूवमेंट से संबंधित आपकी कोई समस्या है तो साथियों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम आपकी समस्या को सोल्व करने का प्रयास करेंगे। साथियों, वीडियो कैसी लगी? यदि वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपकी अभी और क्या समस्या क्वेरी है। साथियों, आपसे ये पुनः मैं आग्रह कर रहा हूँ कि आपके बार बार कमेंट आते हैं, उसी से रिलेटेड आप प्रश्न करते हैं जिसका समाधान हम कर चुके होंगे। साथियों, ये आपका अपना राजस्थान के बेरोजगार परीक्षार्थियों का BSTC PTT से जुड़े परीक्षार्थियों को समर्पित चैनल है। यहाँ आपको प्रतिदिन लेटेस्ट अपडेट, प्रमाणिक जानकारी मिलेगी, किसी भी प्रकार से आपको गुमराह नहीं किया जाएगा। इसलिए आप बार बार कमेंट करते हैं साथियों, आपसे क्षमा चाहूँगा कि आपके कमेंट्स इतने अधिक हो जाते हैं, मैं रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ, इसके लिए क्षमा चाहता हूँ। फिर भी जिनके नेसेसरी होते हैं मैं उनको रिप्लाई करता हूँ, लेकिन रीड में सभी के कमेंट को करता हूँ और उसी के आधार पर वीडियो मैं तुरंत बनाता भी हूँ। साथियों, हमारी प्रत्येक वीडियो आप तक पहुँचे इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।
सब्सक्राइब कीजिए Gyandhara Harsoli चैनल को और बेल आइकन को दबाइए ताकि लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियोज आपको सबसे पहले मिले।